मध्रपदेश सरकार की लाड़ी बहना योजना का असर तीन महिनों में ही दिखाई देने लगा है। योजना ने प्रदेश की महिलाओं को समाज में अपनी पहचान बनाने का आउसर दिया है। मध्रपदेश सरकार की लाड़ी बहना योजना ने ना सिर्फ महिलाओं की आर्थिक स्थिती में सुधार किया है बलकि महिलाओं आत निर्भर होकर सशक बनकर आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। हर वर्क की चिंता करने वाले मध्रपदेश की मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान ने जन कल्याणकारी योजनाओं के लिए प्रदेश का खजाना खोल दिया है। ऐसे में महिलाओं का कहना है कि 1250 रुपए की राशी मिलने के बाद उनको घर का खर्द चलाने में काफी सहायता मिली है। ये योजना आगे चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए। तो ये योजना मतलब अच्छी योजना है। मुक्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने लाड़ी बहना योजना लॉंच करके महिलाओं का सम्मान बढ़ाया है। अशोक नगर जिले की तकरीवन एक लाक महिलाएं इस योजना का लाब ले रही है। उनके लिए ये योजना वर्दान साबित हुई है। जिले की महिलाएं शिवराज सरकार की इस योजना से बेहत खुश हैं। और शिवराज सिंग चोहान का धन्यवाद कर रही है। आएनच निउस के लिए अशोक नगर से बीरो रिपोर्ट भोपाल।